हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हां, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोग सेहतमंद रहोगे और रोजाना एक्यूप्रेशर जरूर करते रहोगे। जिसके अंदर पेशेंस है, जो कम से कम मॉर्निंग इवनिंग लगातार एक्यूप्रेशर करता है, उसे रिजल्ट मिलना तय है। कई लोग व्हाट्सएप भी करते हो कि सर हमने एक्यूप्रेशर रोजाना चार बार पांच बार करते हैं, खास करके जो थायराइड जिनकी समस्या है, यूरिन की समस्या जिनको है, ब्लड प्रेशर की समस्या है, डायबिटीज की समस्या, ये दोस्तों ठीक हो जाता है। कई वीडियो में मैंने मल्टीपल पॉइंट्स भी दोस्तों बताता हूं एक बीमारी को ठीक करने के लिए, कई बार एक पॉइंट बताता हूं मल्टीपल बीमारियों को ठीक करने के लिए। तो आज का जो वीडियो है एक पॉइंट बताऊंगा जिससे हम 80 से ज्यादा बीमारियों को दोस्तों कंट्रोल कर सकते हैं। बड़ा बड़ा जो बीमारी आठ दस ऐसे तो मैं नाम गिन लूंगा, मगर छोटे से छोटा बीमारी, चाहे कोल्ड कफ है, चाहे हमारे शरीर में कोई भी बीमारी पनपती है, इम्यूनिटी से शुरू करके ऑस्टियोआर्थराइटिस तक, ब्लड प्रेशर से शुरू करके दोस्तों एंजाइटी तक, स्ट्रेस, डिप्रेशन, ये सारा चीज को दोस्तों कंट्रोल कर सकते हो। रात में अगर ढंग से किसी को नींद नहीं होती, Insomnia की प्रॉब्लम है, उस पर भी दोस्तों ये जबरदस्त काम करता है। हाई ब्लड प्रेशर जिसकी रहती है 180, 200, 220 ऐसे रहता है, वो भी दोस्तों को धीरे धीरे कंट्रोल में आ जाता है। रोजाना करना होता है। एक ही पॉइंट से दोस्तों अपने आप को आप स्थिर रख सकते हो, अपने आप को आप कॉन्फिडेंट बना सकते हो, मेमोरी बढ़ा सकते हो। हमारे अंदर जो एड्रेनल ग्लैंड है जो हमें हाइपर करता है, वक्त आने से भी हाइपर करता है, कई बार ये आदत बन जाती है, बिना कारण भी हाइपर करता है। यानी जंगल में शेर आया तो हम दौड़ लगाएंगे, जंगल में हाथी आया हमारे पीछे हम दौड़ लगाएंगे, मगर जब मैं किताब में फोटो में हाथी देख रहा हूँ, शेर देख रहा हूँ या उसका मूर्ति देख रहा हूँ, फिर भी मैं दौड़ लगाता हूँ, मेरी हार्ट बीट 140 150 हो जाती है, फिर मुझे टैकीकार्डिया हो गया, मेरे हार्ट पे अननेसेसरी दबाव बन रहा है, मुझे एंजाइटी का दवाई लेना पड़ रहा है, हार्ट बीट को स्लो डाउन करने के लिए 70-80 लेवल पे लाने के लिए दवाई दे रहा है कार्डियोलॉजिस्ट, साइकेट्रिस्ट से हमें दवाई लेना पड़ रहा है। और खास करके जो लोग ब्लड प्रेशर से परेशान है, उसके मरीज बन चुके हैं, उनके लिए तो दोस्तों एक खुशखबरी है कि हम एक पॉइंट दिन में कम से कम तीन बार और हर एक बार 20 से 30 बार दबानी है, जिससे हम 80 से ज्यादा बीमारियों को दोस्तों कंट्रोल में ला सकते हैं, इंक्लूडिंग ऑस्टियोआर्थराइटिस, रिमेटॉइड आर्थराइटिस, आपका नसों की समस्या, साथ साथ कोई भी जॉइंट में कोई भी विकार है, सब में दोस्तों ये काम करेगा। क्योंकि बॉडी में अगर ब्लड सर्कुलेशन परफेक्टली चला, बिना कोई रुकावट के, बिना कोई रोक टोक के अगर वो अपना सर्कुलेशन चलता रहा, बिना कोई ब्लॉकेज के अगर वो अपना एनर्जी फ्लो होता रहा तो आप बीमार हो नहीं सकते। यही नियम है। इसी नियम के आधार पे दोस्तों एक्यूप्रेशर, एक्यूपंक्चर वगैरह काम करता है। पॉइंट दिखाता हूं, यहाँ पे है दोस्तों पॉइंट, जहां पे दोनों रेखाएं टच होते हैं वहीं पे है। मैं देखो उसमें निशान भी बना दिया हूँ, रेड के अंदर ब्लैक। इसको इस तरीके से आपको दबानी है। बिस्तर से उठते ही इसको दोस्तों तीस बार दबा लो, फिर इधर भी दोस्तों तीस बार दबा लो। चार घंटा पाँच घंटा छोड़ के दोपहर में लंच के पहले जब भी आपको मौका मिलता है फिर ट्वेंटी टू थर्टी टाइम्स दोस्तों दबा लीजिए। इवनिंग में ऐसा ही, और रात में सोने के पहले तीस बार तो दबानी ही दबानी है। अगर सही ढंग से पॉइंट का इस्तेमाल कर लिए, आपके अंदर की एंग्जाइटी दोस्तों बिल्कुल खत्म हो जाएगी, ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगी। विश्वास करो इस बात को। एड्रिनल ग्लैंड ही दोस्तों आपकी ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है, एकदम न्यूट्रलाइज हो जाएगा। अगर ब्लड प्रेशर न्यूट्रलाइज हो गया तो शुगर लेवल भी दोस्तों आपका कंट्रोल में आएगा। जितना भी दवाई ले रहे हो डायबिटीज का, आपका शुगर लेवल नॉर्मल हो नहीं रहा है, आप शुगर को कंट्रोल करने के लिए इंजेक्शन भी लगा रहे हो, फायदा नहीं हो रहा है, मगर ये पॉइंट से दोस्तों फायदा हो जाएगा। तो रिंग फिंगर के नीचे यहाँ पे डायबिटीज का पॉइंट हमें दिखा देता हूँ, एडिशनली दिखा देता हूँ, मगर आज ये मेरा टॉपिक नहीं है। यहाँ पे है, इसको भी आप दबा सकते हो हर रोज खाना खाने के पहले, मगर टॉपिक आज यहाँ है, एड्रिनल ग्लैंड पे है दोस्तों। अगर आपने सुधार लेकर आ गए ना ग्लैंड पे, तो आपकी जिंदगी बदल जाएगी दोस्त। छोटे बच्चे, सीपी चाइल्ड, ऑटिज्म बच्चे, बच्चे बात नहीं सुन रहे हैं, बच्चे सेंट्रलाइज नहीं कर पा रहे हैं अपने दिमाग को, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, चगल बगल हो रहे हैं, दुष्टामी जैसे कहते हैं ना, नट्टी नट्टी हो रहे हैं, तो आप ये सब चीज कंट्रोल कर सकते हो। उनका ये पॉइंट को डेली स्टिमुलेट करें। मदर का काम है ये, डेली ये पॉइंट दबाओ, फिर देखो कैसे सुधार होती है उनके दिमाग में। छह महीना साल भर देख देखो आपके बच्चे कितना बढ़िया ब्रिलियंट बन जाते हैं। फिर मुझे याद करिएगा, दुआ करिएगा, क्योंकि आपके दुआ में वो ताकत है कि हमें भी ताकतवर बना देगा। आपकी दुआएं हमारे लिए और हमारी काम और हमारी जो दुआएं हैं ये आप और आपके परिवार के लिए। ऐसा ही हम आगे बढ़ेंगे। अस्पताल, दवाई और अननेसेसरी डॉक्टरों का जो सलाह है इससे हम बचें, नहीं तो केमिकल खाते खाते हमारा शरीर जो है रोबोट बन जाएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम में आएगा। ऐसे हजारों टिप्स मेरी किताब में मैं दे रखा हूँ, my health in my hand. बार बार ये किताब दिखाता हूँ। 600 पेज की किताब इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज में ऑनलाइन अमेजन पे अवेलेबल है। आप इसको आज रेफरल बुक इस्तेमाल जरूर करें। एक चीज और बताना चाहूंगा कि जिसे भी ये सारी समस्या होती है, रात में नींद ना होना, अननेसेसरी सर दर्द होना, चिड़चिड़ाहटपन है, खाना हजम नहीं हो रहा है, पेट की समस्या रहती है, हाँ पेट की समस्या, पेट की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी। कंस्टिपेशन, एसिडिटी, गैस्ट्राइटिस, मैं गारंटी देता हूँ तीन महीने में दोस्तों खत्म हो सकती है। सिर्फ यही पॉइंट्स और कोई पॉइंट आपको इस्तेमाल नहीं करनी। ज़्यादा से ज़्यादा लीवर पॉइंट हो सके तो लिटिल फिंगर राइट साइड में आप दबा लीजिएगा खाना खाने के पहले तीस तीस बार, एक्स्ट्रा है, बट मेन पॉइंट यही है, ये एक्स्ट्रा है। वेट लॉस नहीं हो रही है, कोशिश करके देखो एड्रिनल ग्लैंड के साथ ही थायराइड को दबाओ, इसके साथ थायराइड ग्लैंड पॉइंट नंबर आठ मेरी किताब में है फोटो के साथ, यहाँ आठ नंबर पॉइंट दबाओ, तीस तीस चालीस चालीस बार दिन में चार पांच बार। और साथ में एड्रेनल ग्लैंड और लिवर पॉइंट, डायबिटीज है तो डायबिटीज का पॉइंट। आपकी लाइफ दोस्तों ऐसे चेंज होगा आप सोच नहीं सकते। टॉपिक याद रखें जहां मैंने आज हाईलाइट किया हूं, एड्रेनल ग्लैंड अस्सी तरह का बीमारी पनपने में उसकी जिम्मेदारी है और इसी पॉइंट को आप दबा के इतने बीमारियों से बच भी सकते हो। आशा करता हूं दुआ में याद रखेंगे। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।